जय हिंद फ्रेंड्स, इस सेशन में हम climates and crops in Jammu and Kashmir and India cover करेंगे। इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे हम। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, the climate of J&K state resembles to a great extent with. The climate of J&K state resembles to great extent with. जो climate है जम्मू कश्मीर यूटी का या स्टेट का, वो रिजेंबल होता है एक ग्रेट एक्सटेंट के साथ, ठीक है। क्या है वो? टेम्परेट लैटिट्यूड्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, temperate latitudes, temperate latitudes. Next question number second, mist and fog are a common sight in Jammu division during which month? जो मिस्ट और फोग एक कॉमन साइट है जम्मू डिवीज़न में, कब होती है, कौन से मंथ में होती है? जनवरी, ठीक है। मिस्ट एंड फॉग कब होती है जम्मू डिवीज़न में? जनवरी मंथ में। Next question number third, the average rainfall in Jammu division during summer season. Average rainfall बतानी है जम्मू डिवीज़न की समर सीजन्स में। समर सीजन्स में कितनी होती है एवरेज रेनफॉल जम्मू डिवीज़न में? 11 सेंटीमीटर। कितनी होती है? 11 सेंटीमीटर। इसके साथ साथ विंटर में कितनी होती है? 13 सेंटीमीटर, ठीक है। विंटर में कितनी होती है? 13 सेंटीमीटर। समर में कितनी होती है? 11 सेंटीमीटर्स। और रेनी मौसम में कितनी होती है? 65 सेंटीमीटर। ये है समर इसकी जम्मू डिवीज़न्स की एवरेज रेनफॉल, ठीक है। 11 centimetre summer, 13 centimetre winter, 65 centimetre rainy, इसके आसपास वैल्यू रहती है, ठीक है। ये the spring season in Kashmir division is from, the spring season in Kashmir division is from, जो स्प्रिंग सीजन होता है कश्मीर डिवीज़न में वो कब से कब चलता है, कौन से मंथ से चलता है? नवंबर से लेके फरवरी तक, November to February, November to February, November to February, ठीक है। द विंटर सॉरी सॉरी हाँ उल्टा कर दिया ये। The spring season in Kashmir division is from, जो स्प्रिंग सीजन है वो मार्च टू मई चलता है, ठीक है, मार्च टू मई चलता है, मार्च टू मई। ये क्वेश्चन इंटरचेंज हो गए हैं थोड़े सा, इसका आंसर यहाँ पे लिख दिया मैंने, ठीक है। जो स्प्रिंग सीजन चलता है कश्मीर डिवीज़न में वो कब चलता है? March to May. November to February तो विंटर सीजन चलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है the winter season in Kashmir division is from November to February. जो स्प्रिंग सीजन होता है वो मार्च टू मई चलता है, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान ध्यान रख लेना, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर ऊपर है, ठीक है। Spring season in Kashmir division is March to May, winter season in Kashmir division is November to February. Next question number six, In Dras the coldest temperature recorded in January 1986। Dras एक प्लेस है लद्दाख वाली साइड, वहाँ पे सबसे कोल्डेस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था जनवरी 1986 में। वो कितना था? माइनस फोर्टी एट डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर था। माइनस फोर्टी एट डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था द्रास में, ठीक है। सबसे कोल्डेस्ट टेम्परेचर था जनवरी 1986 में। Next question number seven, agriculture sustain, agriculture sustain dash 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 percentage of J&K state population. जो एग्रीकल्चर पे डिपेंड है J&K की स्टेट पॉपुलेशन, वो कितनी है? 75%। कितनी है? 75% population. Agriculture sustain 75% of J&K state population. Next question number eight, the chief area where maize is grown are. जहाँ पे मेन एरिया बताना है जहाँ पे मेज़ को ग्रोन किया जाता है, ठीक है। कहाँ पे है? भद्रवाह, बतोत, ठीक है। भद्रवाह कहाँ पे मेज़ ग्रोन की जाती है? भद्रवाह, भद्रवाह, बतोत, मैं सभी लिख देता हूँ, ठीक है। भद्रवाह, बतोत, किश्तवाड़, भद्रवाह, बतोत, किश्तवाड़, बनिहाल, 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 बसोली, बसोली, पुंछ, पुंछ, रजौरी, पुंछ, रजौरी, कारावास, पुंछ, रजौरी, कारावास, ठीक है। इन सब एरिया में मेज़ को ग्रोन किया जाता है। ये चीफ एरिया है मेज़ ग्रोन करने के। Next question number nine, in Pampore about acres are under saffron cultivations. Pampore में कितना एरिया है जहाँ पे सैफरॉन की कल्टीवेशन की जाती है? Three thousand, three thou-, three thousand acres, three thousand acres place पे, अ, इसकी सैफरॉन की कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है। पेपू, पेम्पोर जो एरिया है वो कश्मीर डिवीज़न में आता है। यहाँ पे सैफरॉन की कल्टीवेशन होती है, जहाँ पे क्या होती है, अ, सैफरॉन की कल्टीवेशन होती है। और जम्मू वाली साइड कौन कौन से हैं? किश्तवाड़ और भद्रवाह, किश्तवाड़ और भद्रवाह, यहाँ पे ये पेम-, सैफरॉन की कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है। Next question number ten, which of the are grown in Ladakh. Ladakh में क्या क्या ग्रोन किया जाता है, ठीक है। लद्दाख में क्या किया जाता है? एप्रीकोट, एप्रीकोट, उसके बाद ग्रेपस, एप्रीकोट्स के साथ ग्रेपस और साथ में वॉलनट्स, ये सब कहाँ पे ग्रोन किया जाता है? लद्दाख में, ठीक है। Next, silk is obtain from cocoon. Silk कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? कैकून से। एंड रिक्वायर्स, उसके लिए कौन सा ट्री चाहिए उसको? मलबरी ट्रीज, शहतूत के ट्रीज होते हैं ना, मलबरी ट्रीज चाहिए उनको, ठीक है, mulberry trees. Next question number twelve, What is the annual rainfall in Ladakh? Annual rainfall बताना है लद्दाख डिवीज़न में, एनुअल रेनफॉल बताना है लद्दाख डिवीज़न में। ये ना दो तीन क्वेश्चन थोड़े से अप्रॉक्सीमेटली हैं, आस पास हैं, इनको थोड़ा सा क्लियर कर लेना, ठीक है। एनुअल रेनफॉल है लद्दाख में कितना होता है, रफली है थ्री इंचेस, कितना, थ्री इंचेस के आसपास, ठीक है, थ्री इंचेस के आसपास, यानी कि near about, near about eighty millimetre, near about eighty millimetre के आसपास एनुअल रेनफॉल होता है लद्दाख डिवीज़न में। Next question number thirteen, what is the annual rainfall in Jammu division? ये भी नियर अबाउट है, इसको भी देख लेना थोड़ा सा। One hundred fifteen point nine millimetre के आसपास एनुअल रेनफॉल होती है जम्मू डिवीज़न में। Next question number fourteen, the annual rainfall in Kashmir division. जो एनुअल रेनफॉल होता है कश्मीर डिवीज़न में वो भी कितने हैं, six hundred fifty point five millimetre. इन तीनों क्वेश्चनों को थोड़ा सा देख लेना। एनुअल रेनफॉल लद्दाख में कितना होता है, eighty millimetre. Annual rainfall Jammu में कितना होता है, one hundred fifteen point nine millimetre. और एनुअल रेनफॉल कश्मीर डिवीज़न में कितना होता है, six hundred fifty point five millimetre. Next question number fifteen, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अ, किसे, कौन सी डिस्ट्रिक्ट या कौन सी प्लेस को राइस बोल ऑफ कश्मीर कहा जाता है? राइस बोल ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता है? राइस बोल ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइस बोल ऑफ कश्मीर किसे जाता है? कुलगाम को। कुलगाम डिस्ट्रिक्ट को राइस बोल ऑफ कश्मीर कहा जाता है। Next question number sixteen, the oil seed rapes, mustards and lin seeds are mostly grown in. ये तीनों चीज़ें oil seeds, mustards and lin seeds कहाँ से ग्रोन किए जाते हैं? कश्मीर डिवीज़न से होते हैं मोस्टली ये ग्रोन, ठीक है, कश्मीर डिवीज़न से। Next question number seventeen, Srinagar is connected with Jammu by which national highway? जो श्रीनगर है कनेक्टेड है जम्मू के साथ, कौन से नेशनल हाईवे से कनेक्टेड है? ठीक है, national highway one A, national highway one A, ठीक है। अभी इसको वैसे नेशनल हाईवे फोर्टी फोर भी कहा जाता है, नेशनल हाईवे फोर्टी फोर या national highway one A. Next है Jammu and Kashmir state road corporation come into existence in. जो Jammu and Kashmir state road corporation है वो कब एग्जिस्टेंस में आई थी? नाइनटीन सेवेंटी सिक्स को एग्जिस्टेंस में आई थी, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स एडी में एग्जिस्टेंस आई थी। The longest national highway of J and K, Jammu Kashmir का सबसे लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे कौन सा है? ये नेशनल हाईवे वही है, नेशनल हाईवे फोर्टी फोर, जो जम्मू और श्रीनगर को आपस में कनेक्ट करता है, यानी कि नेशनल हाईवे वन ए, ठीक है, लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है जम्मू कश्मीर का। Next question number Twenty, the full form of B R O, simple full form है बी आर ओ की फुल फॉर्म क्या है? Border road organisations, border road organisations, border road organisation, ठीक है। Next question number twenty one, the B R O has taken up which of this projects. ये थोड़ा सा नॉर्मली सा क्वेश्चन है कि बी आर ओ ने कौन कौन से प्रोजेक्ट्स लिए हैं, ठीक है। ऐसे बी आर ओ ने तो बड़े सारे प्रोजेक्ट्स लिए हैं, मगर ये थोड़ा सा याद रखना इनके बारे में, कौन कौन से हैं, कौन कौन से प्रोजेक्ट लिए हैं बी आर ओ ने। वी वीआकन कौन, वी कौन, नेक्स्ट हिमांक, और थर्ड कौन सा है? संपर्क, संपर्क। ये तीनों प्रोजेक्ट किसने लिए हैं? B R O, border road, border road organisation है, बी आर ओ ने लिए हैं। Next question number twenty two, Jammu Pathankot road is dash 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 wide and dash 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 longs. Jammu Pathankot road कितना चौड़ा और कितना लंबा है, ठीक है, कितना है? ट्वेल्व मीटर वाइड है, ट्वेल्व मीटर वाइड है। इसका डाटा पूरा एग्जैक्ट नहीं है, इसके आसपास ही है, ठीक है। इसके आसपास जो भी ऑप्शन मिलेगा वही टिक कर देना है। एक सौ आठ किलोमीटर लॉन्ग है, लॉन्ग है, ठीक है, ट्वेल्व मीटर वाइड है। Next question number twenty three, the mobile telephone were launch in Jammu and Kashmir by B S N L. जो मोबाइल टेलीफोन थे जम्मू कश्मीर में बी एस एन एल के द्वारा कब लॉन्च किए गए थे? अगस्त 2003 को, अगस्त 2003 को लॉन्च किए गए थे। Next question number twenty four, are use to carry dash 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 are use to carry fifty passengers at a time up and down the rivers and across lakes. कौन क्या है जो यूज़ किया जाता है फिफ्टी पैसेंजर को कैरी करने के लिए ऊपर या नीचे लेने को रिवर में, ठीक है, जहाँ उसके आर पार जाने में, ठीक है, रिवर्स में वो क्या चीज़ होती है जो पैसेंजर्स को कैरी करता है? डोंगास, देखा भी होगा आपने, ठीक है, डोंगास, डोनगास, ठीक है, डोंगास, डोंगास are used to carry fifty passengers at a time up and down the rivers and across lake, and across lake, ठीक है, आर पार ले, लेने जाने के लिए। नेक्स्ट एक मोटिवेशन कोट्स है, माना कि वक्त सता रहा है, माना कि वक्त सता रहा है, मगर कैसे जीना है वो भी तो बता रहा है। क्या लाइन है? माना कि वक्त सता रहा है मगर कैसे जीना है वो भी तो बता रहा है। कितनी ज़बरदस्त लाइन है ये, ठीक है। चलिए question number twenty five, Besides landforms and drainage, which is a third basic element of natural environments? Landform और ड्रेनेज को छोड़ के थर्ड बेसिक एलिमेंट्स क्या होता है नेचुरल इन्वायरमेंट का? क्या है? क्लाइमेट्स। क्या है? Climate. थर्ड क्या बेसिक एलिमेंट्स है? क्लाइमेट्स। ठीक है, ये थे आज के question answers related to climates and crops in Jammu and Kashmir and India. ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे ओनली, इसके बाद और भी बड़े सारे क्वेश्चंस हैं, वो भी हम प्रैक्टिस करेंगे। अ, अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.